आज हम कुरोना वाइरस के बारे में कुछ आपको बताना चाहते हैं कि कुरोना वाइरस किस परकार से हमारे इंडिया में आया और इससे कैसे बचे हैं आप किर्पया इसको जरूर देखें देखें और साउधानी बढ़ते हैं कि हम किस परकार कुरोना वाइरस से बच सकते हैं अगर आपके आसपास में इससे सम्मादित कोई भी जानकारी आपको मिले तो आप किर्पया नीचे दिएगे हेल्प नाई नमबर पे जो है फोन करें आप ओके दोस्तों क्या है करूना वाइरस क्यों इतनी तेजी से फेल रहा है ये करूना वाइरस अब तक ले चुका है सो से भी ज्यादा लोगों की जान ये करूना वाइरस दोस्तों जिन लोगों को पता है ये करूना वाइरस खितना खतरनाक है वे लोग भी इस वीडियो को पूरा देखें और चिन लोगों को नहीं पता है वे लोग भी इस करूना वाइरस के बारे में जरूर जाने क्योंकि दोस्तों हम आपको बताएंगे करूना वाइरस से बचने के उपाए क्या क्या अब हम सावधानिया पड़तें इस करूना वाइरस से बचने के लिए क्योंकि दोस्तों ये करूना वाइरस चीन से अब भारत भी आ चुका है और इस करूना वाइरस की एंट्री उत्तरपदेश, बिहार और दिल्ली भारत के के राज्यों में हो चुकी है चीन से फेला ये जानलेवा वाइरस अब बड़ी तेजी से बढ़ता हुआ ग्यारा देशों में फेल चुका है जिसमें अमेरिका और दुबाई जैसे देश शामिल है ये करूना वाइरस एक आम बिमारी की तरहा ही है जिसमें करूना वाइरस के ये लक्षन नजर आएं वो इ इस बुखार की आने को एक आम बुखार समझ सकते हो लेकिन अगर दवाई लेने पर आपका बुखार ठीक ना हो तो इसे नजर अंदाज ना करें हो सकता है इस बुखार का कारण करूना वाइरस हो इस वक्त इस करूना वाइरस की वजह से बुखार भी काफी तेजी से फेल प्रतिरक्षा तंत्र कमजोर है यह बिमारी उन लोगों को तेजी से लगती है जिनका दिल कमजोर है जिने सांस संबन्धी कोई बिमारी हो जिनका लंग्स कमजोर हो और इस तरहा की बिमारी 40 साल से उपर वाले व्यक्ति को होती है जिस किसी भी व्यक्ति को खासी जुकाम हो या निमूनिया हो तो वे व्यक्ति मास्क पहने नहीं तो ये बिमारी दूसरे व्यक्तियों में फैलती जाएगी और वे व्यक्ति भी मास्क पहने जो किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर रहे होते हैं जिसे खासी या जुकाम हो इस वक्त सभी लोग घर से जब भी बाहर निकलें तो मास्क पहन कर ही निकलें क्योंकि ये करूना वाइरस आपके सांस के जरीये से आपके शरीर में फेलता है जिसको खांसी या जुकाम हो वेव्यक्ती बार-बार अपनी आख, नाक और मुझ को नाच हुए और बार-बार अपने हाथ साब उन से धोता रहे चीन के लोगों में ये वाइरस जानवरों से फेला है ये बिमारी पहले जानवरों में थी और चीन के लोग कुथे का मीट, बिली का मीट, साप का मीट, चिडियों के घोंसले का सूप और चमगादडों का सूप बड़े चाओ के साथ पीते हैं साइंकिस्टों का कहना है कि ये बिमारी चमगादडों से फेली है और चीन में चमगादडों का सूप बड़े चाओ से चीनी लोग पीते हैं चीन में तो ये बिमारी एक महामारी का रूप ले चुकी है चीन में फेले इस करूना वाइरस को वुहान वाइरस भी कहा जा रहा है इस वाइरस को लेकर अब सभी देशों में सतरता बढ़ती ही जा रही है भारत के अंदर उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितेनाथ ने भी ये एलान किया है कि अब उत्तरप्रदेश के सभी जिला अस्पतालों और मेडिकल कोलीजों में दस बेड के एसलेशन बोर्ड बनाने के ओडर दिये हैं विश्व स्वास्ते संगठन ने जगा जखा पर स्वास्ते संबंधी कई केम्प लगाए हैं जिसमें हार व्यक्ति की जाच की जाएगी किस व्यक्ति के अंदर ये करूना वाइरस फेला है भारत देश की राजधानी दिल्ली समीद मुंबई, चिनई, बेंगलुरू, पूची और कोलगत्ता हवाई एड़ो पर थर्मल स्केनिंग की व्यावस्था की गई है चीन और होंग कॉंग से लोटे यातियों की धर्मल जाच की जाएगी यातियों को विमान में चड़ने से पहले सेल्फ रिपोर्टिंग फॉर्म भरना होगा हवाई एड़ो पर उत्र मामूली वाईरस ना समझें इस वक्त केई हजार लोग इस बिमारी से जूज रहे हैं ये बिमारी बड़ी ही तेजी से फेलती जा रही है दोस्तों दरसल ये बिमारी सबसे पहले 1960 में आई थी लेकिन तब ये कोई नहीं जानता था ये वाईरस कहां से आया है लेकिन अभी साइंटिस्ट सिर्फ इतना ही पता लगा पाए हैं कि ये बिमारी जानवरों से फेली है और ये बिमारी इस वक्त जानवरों में भी बड़ी ही तेजी से फेल रही है लेकिन इस बात का साइंटिस्ट अभी तक नहीं पता लगा पाए हैं कि इस बिमारी की असल दवा किया है जी हाँ दोस्तों इस वक्त ये बिमारी इसलिए इतनी खतरनाक है क्योंकि इस बिमारी की दवा अब तक कोई डॉक्टर या साइन्टिस्ट नहीं खोज पाए हैं सिर्फ इस बिमारी से बचने के लिए साइन्टिस्ट और डॉक्टरों ने कुछ साफधानिया और कुछ चीजों से प्रहेज बताया है इसलिए हर व्यक्ति हमारी बात को अब गोर से समझें और अपने दोस्त और रिष्टिदारों से भी बताएं नमब वन किसी भी परकार का पेपधार्त जैसे कोल रिंग्स, आइस क्रीम, कुलफी इस तरह की चीजे खाने से परहेज करें नमब टू, बंद पेकिट में मिलने वाली चीजे जैसे चीप्स, टोफी, कुरकुरे इस तरह की चीजे ना बच्चों को खिलाएं और ना खुद खाएं नमब त्री, किसी भी परकार के बंद डिब्बे का भोजन ना करें जो 48 घंटों से बंद हो नमब फो, सील बंद दूद यानि पेकिट में मिलने वाला दूद ना पियें और दूद से बनी हुई मिठाईयां जो 48 घंटों से पहले की बनी हों, उसे ना खाएं नमब फाइव, किसी भी चीज़ का मास ना खाएं क्योंकि जानवरों से ही ये बिमारी इनसानों की शरीर में फेल रही है इन चीज़ों का परहिज आप तब तक करते रहें जब तक ये बिमारी पकड़ में ना आए विश्व स्वास्ते संगठन के मताबिक आप करोना वाइरस से बचनी के लिए अपनी हाथों को साबुन या गर्म पानी से बार बार धोते रहें खासते वक्त छीखते वक्त नाक और मूँ को किसी टीशू पेपर या रुमाल से ढखें क्योंकि छीख से भी ये बिमारी फेल रही है और घर से बाहर मास्क लगा कर ही निकलें दोस्तो हमने ये वीडियो सिर्फ आपकी हिफाज़त के लिए आपकी बचाओ के लिए बनाई है इसलिए दोस्तो हमारी मेहनत का फल आपका इस वीडियो को लाइक करना है अगर आप इस वीडियो को लाइक करेंगे हमें हमारी मेहनत का फल मिल जाएगा और दोस्तो ऐसी ही अच्छी से अच्छी वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब सरूर करें